जब उनके लिए सुविधाजनक नहीं होगा तो अयोध्या का चुनाव नहीं होगा। जब उनके लिए सुविधाजनक नहीं होगा तो तारीखें यूपी के उपचुनाव की बढ़ा दी जाएंगी। ये चुनाव आयोग पे गंभीर सवाल है जो उन्होंने तारीखें Uttar Pradesh के उपचुनाव की बढ़ाई। अखिलेश जी से बहुत ही सार्थक और अच्छी बातचीत हुई। आ, Uttar Pradesh के उपचुनाव में आम आदमी पार्टी समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट्स के लिए प्रचार भी करेगी। हमारा मकसद है कि भारतीय जनता पार्टी जो देश में नफरत की, सांप्रदायिकता की राजनीति कर रही है, दंगे फसाद और झगड़े की राजनीति कर रही है, उनको इस चुनाव, इस उपचुनाव में भी पराजित किया जाए। मोदी जी उद्घाटन कर लेंगे तो तारीखों की घोषणा होगी, जब योगी जी उद्घाटन कर लेंगे तब तारीखों की घोषणा होगी। जब उनके लिए सुविधाजनक नहीं होगा तो अयोध्या का चुनाव नहीं होगा। जब उनके लिए सुविधाजनक नहीं होगा तो तारीखें यूपी के उपचुनाव की बढ़ा दी जाएंगी। ये चुनाव आयोग पे गंभीर सवाल है जो उन्होंने तारीखें Uttar Pradesh के उपचुनाव की बढ़ाई है, नंबर एक। दूसरी बात, अखिलेश जी से बहुत ही सार्थक और अच्छी बातचीत हुई। आ, Uttar Pradesh के उपचुनाव में आम आदमी पार्टी समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट्स के लिए प्रचार भी करेगी और जहां भी ज़रूरी हुई सभाओं में हम लोग जाएंगे भी। आ, हमारा मकसद है कि भारतीय जनता पार्टी जो देश में नफरत की, सांप्रदायिकता की राजनीति कर रही है, दंगे फसाद और झगड़े की राजनीति कर रही है, उनको इस चुनाव, इस उपचुनाव में भी पराजित किया जाए।
ये जो सर जो पोस्टर लग रहे हैं
अ, कल गाजियाबाद में रैली है, आप वहां मौजूद रहेंगे क्या?
देखिए, ऐसा है, पोस्टर का जो आप सवाल उठा रहे हैं, जो लोग कोई काम नहीं कर, भाई चुनाव में आपको क्या बताना होता है कि भारतीय जनता पार्टी के डबल इंजन सरकार की ये उपलब्धि है, हमने इतना रोजगार दिया, इतना स्कूल बनाया, इतना अस्पताल बनाया, इतनी सड़कें बनाई, तो ये तो बताने के लिए है नहीं योगी जी के पास, तो पोस्टर वार में लगे हुए हैं, बटेंगे कटेंगे कर रहे हैं। आपने तो Uttar Pradesh को आज इस हालत में पहुंचा दिया है। थाने में मोहित पांडे की, की हत्या हुई, थाने में अमन गौतम की हत्या हुई, एक पूर्व फौजी को पीटा जा रहा है रायबरेली के अंदर, सत्ताईस हजार सरकारी स्कूल आप बंद करने जा रहे हैं, छब्बीस हजार सरकारी स्कूल आप बंद कर चुके हैं, ओबीसी आरक्षण को आपने खा लिया, जिसके कारण से नौजवान वो धरने पर बैठा हुआ है, आंदोलन कर रहा है कि हमारा आरक्षण हमको दिया जाए। तो ये पार्टी देश के संविधान को, आरक्षण को, लोकतंत्र को खत्म करना चाह-, चाहती है। बड़ी लड़ाई ये है और इससे ध्यान हटकाने के लिए जो आप पोस्टर की बात कर रहे हैं, ऐसे पोस्टर निकाले जाते हैं।
ना इस देश का दलित, पिछड़ा, आदिवासी, अल्पसंख्यक इनके किसी भी नारे में फंसने वाला नहीं है। सब मिलके BJP को हराएंगे। जो कह रहे हैं ना बटेंगे, तो दलित, पिछड़ा, आदिवासी, अल्पसंख्यक बिना बटे BJP को हराने का काम करेगा।
पोस्टर में ये सरकार हिंदू जाति में बटेंगे तो बांग्लादेश जैसे कटेंगे, इस तरीके की।
देखिए ऐसा है, हिंदू किसको मानते हैं ये? रामनाथ कोविंद जी को हिंदू मानते हैं? देश के राष्ट्रपति थे, क्योंकि वो दलित समाज से आते हैं, इनको मंदिर के शिलान्यास में उनको नहीं बुलाया गया। प्रभु श्री राम के मंदिर के शिलान्यास में श्री रामनाथ कोविंद जी को नहीं बुलाया गया, जो तत्कालीन राष्ट्रपति थे। मौजूदा राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जो आदिवासी समाज से आती हैं, मंदिर के उद्घाटन में उनको नहीं बुलाया गया। किसको हिंदू मानते हैं ये? AKHILEsh YADAV जी एक मंदिर में चले गए पूजा करने पत्नी के साथ, तो उसको धुला गया गंगा जल से। किसको हिंदू मानते हैं ये लोग? इनके हिंदू की परिभाषा क्या है? सौ साल हो गए आरएसएस को बने हुए, एक दलित और पिछड़े का नाम बता दीजिए जो आज तक आरएसएस का प्रमुख रहा हो। एक दलित और पिछड़ा मैं पूछ रहा हूं आपसे, सौ साल के अंदर। तो हिंदू किसको मानते हैं?
देश विदेश की ताजा खबर पाने के लिए हमारे चैनल VNews को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।